हिमालिय की गोद में बसा हिमाचल आज भी वो हिस्सा हिंदोस्तान का जहां पे लोग प्रकृती के साथ बहुत ही सहज तरीके से रहते हैं सादा जीवन, कई सौ साल पुराने घर और बहुत ही खुबसूरत एतिहासिक मंदिर ये सबी हिमाचल के हर गाउं की एक छाप है तो एक ऐसे ही खुबसूरत हिमाचल प्रदेश के गाउं के सफर पे आज हम आपको लेके चलेंगे जो हिमाचल प्रदेश के कुलू डिस्टिक में स्थित है और जो मनाली से लगबग 30 किलोमेटर के आसपास है और वर्चुल टूर के साथ साथ हम आपको यहां आने का रास्ता भी बताएंगे और कंप्लीट इन्फरमेशन देंगे कि आप यहां कब आ सकते हैं यहां कहां घूम सकते हैं और यहां रुकने का बेस्ट तरीका क्या है लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर अभी तक आपने हमाय चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही नोटिफिकेशन वाला बेल आइकन भी दबा दें ताकि जब भी हम अगली वीडियो डालें तो उसका आपको नोटिफिकेशन जरूर मिल जाए जिस गाउं के सफर पे आज हम आपको लेके चलेंगे उस गाउं का नाम है जाना और जो मनाली के सबसे खुबसूरत गाउं में से एक है जाना विलेज मनाली से लगबख 34 और कुलू से लगबख 40 किलोमीटर के डिस्टेंस पे सिचुएटेड है और ये आज भी मनाली के सबसे खुबसूरत और अनेक्स्प्लोड विलेजिस में से एक है तो अगर आप भी मनाली का रोड ट्रिप प्लान कर रहे हैं और एक ऐसी जगा ढून रहे हैं जहां पे आप एक महीना या फिर एक हफ़ते के लिए वर्क फ्रॉम होम करके विलेज लाइफ को जी सकें तो जाना से बहतर विलेज आपको शायद ही मिलेगा हमने अपने सफर की शुरुआत की कुलू से जहां से लेफ्ट बैंक होते हुए हम सबसे पहले नगर पहुंचे नगर पहुंचके आपको दो डाइवर्जन दिखेगी और वहां से आपको जाना वाटरफॉल वाला रोड लेना होगा और डेली से यहां आने का सबसे बहतरीन तरीका ये है कि डेली में कश्मीरी गेट तक आप मेट्रो ले सकते हैं और वहां से मजनू के टीले तक आप आटो ले सकते हैं और मजनू के टीले में आपको हर वालवो का आफिस मिल जाता है तो वहां पे बारगेन करके आप 800-1000 तक मनाली तक की वालवो ले सकते हैं डेली से शाम की वॉल्वो लेने के बाद आप सुबा तक मनाली पहुंच आएंगे और एक दो दिन लोकल साइट सिंग करने के बाद आप जाना का रोड टिप प्लान कर सकते हैं मनाली से जाना विलेज और जाना वाटरफॉल एक्स्प्लोर करने के लिए आप टेक्सी या फिर बाइक रेंटल्स का सहरा ले सकते हैं और ये दोनों चीज़ें आपके बजट पे डिपेंड करती है आदे घंटे की ड्राइप की बाद हम भी फाइनली जाना पहुंच गए और जाना विलेज को एक्स्प्लोर करने से पहले हमने जाना वाटरफॉल को एक्स्प्लोर करने का सोचा जाना वाटरफॉल मनाली के सबसे खुबसूद वाटरफॉल मैंसे एक है और ये जाना जाता है अपने traditional food और beautiful waterfall views के लिए और साथ ही गर्मियों में आप यहाँ waterfall की बीच में लगी हुई टेबल कुर्शियों पे बैट के भी खाना खा सकते हैं जो अपने आप में बहुत ही fulfilling experience होता है हमने भी थोड़ी देर यहाँ रुक के यहाँ पे local dish शिड्डू का मज़ा उठाया जिसे आप भी try कर सकते हैं जाना waterfall को explore करने और सिड्डू खाने के बाद हम लोग जाना village की तरफ चले गए और इस village को explore करने के लिए आपको 10 से 15 मिनिट का छोटा सा track करना पड़ेगा तो अगर आप बात कर लें इस जगा को विजिट करने के best time की तो इस जगा को आप साल भर में कभी विजिट कर सकते हैं लेकिन अगर आप lush green dream इस जगा को विजिट करना चाहते हैं तो August और September मन्थ आपके लिए perfect रहेंगे और अगर आप है snowfall के दिवाने तो December और January मन्थ आपके लिए perfect रहेंगे जाना विलेज के track पे आपको एक छोटा सा और बहुत ही खुबसूरत मंदिर देखने को मिलेगा जो ही माचली ट्रेडिशनल वे में बनाया गया है और आप यहाँ पे माथा टेक सकते हैं और एक और चीज जो हम आपको बताना चाहते हैं अगर आप भी कुलू मनाली का road trip प्लाइन कर रहे हैं और यहाँ के beautiful unexplored home stage में रहना चाहते हैं जहाँ पे आपको authentic कुलू मनाली का feel मिल सके तो आप हमें Instagram पे DM कर सकते हैं थोड़ी देर के track के बाद हम फाइनली जाना विलेज पहुँच गए और विलेज की entrance पे सबसे पहली चीज जो हमें दिखी वो था यहाँ का temple जिसने इस जगा में चारचान लगा दिये जाना विलेज का ये temple कातकुनी आर्किटेक्टल स्टाइल में बनाया गया है जो ही माचल के traditional आर्किटेक्टल स्टाइल्स वैंसे एक है तो अगर अब बात कर ले यहाँ पे आप कहां रुप सकते हैं जाना विलेज में आपको कोई होटल नहीं मिलेगा क्यूंकि ये बिल्कुल traditional वे में बना हुआ आज भी मनाली के सबसे authentic villages में से एक है तो यहाँ पे आपको सिर्फ homestays ही मिलेंगे मंदिर को explore करने के बाद हम विलेज को explore करने के लिए निकल गए और जब हम विलेज को explore कर रहे थे तो एक चीज जो हमने हर घर में comment देखी कि हर घर के नीचे बहुत सा घास और बहुत सी लकडियां कठी की हुई थी और जब हमने यहां के लोकल लोगों से पूछा तो उन्होंने हमें बताया कि सर्दियों में जब यहां बहुत ज़्यादा बरफ पड़ जाती है तब वो इन्ही लकडियों के सहारे अपने सर्दियों का टाइम काटते हैं इस गाओं में ज़्यादतर घर लकडि और चक्के से बनाए गए हैं चकों का फाइदा यह है कि जब सर्दियों में बहुत ज़्यादा बरफ पड़ती है तो वो चकों पे टिकती नहीं है जिसके कारण यह लोग इस चीज का इस्तमाल करते हैं और खास कर यह चीज यहां पर December 25 के आसपास यहां विजिट करते हैं तो 50% चासिस है कि आपको यहां पे बरफ बारी देखने को मिलेगी अभी अपने सामने हमाम देख रहे हैं जिसका पहाड़ी लोग पानी गरम करने के लिए इस्तमाल करते हैं सर्दियों में जब यहां बहुत बरफ पड़ती है तो कई करनी बार 15-20 दिन के लिए बिजली भी चली जाती है तो उस टाइम यह लोग हमाम और घर के अंदर चूलों का इस्तमाल करके ही खाना और बाकी चीज़ें करते हैं इस गाउं को बाहर से एक्स्प्लोर करने के बाद हमने सोचा क्यों ना हम अंदर जाके अपने एक दोस्त के घर में देखें कि वो कैसे खाना और कैसे रहते हैं अंदर जाने के बाद हमने देखा कितनी मौडनाजेशन के एरा में भी ये लोग कितनी सादगी से अपना जीवन व्यतीत करते हैं और जितनी सादगी से ये लोग अपना जीवन बिताते हैं उतनी ही जादा सादगी इन ल जहां से हमने विलेज को एक्स्प्लोर करना फिर से शुरू कर दिया हम से अक्सर बहुत से लोग पूछते हैं कि मनाली आने के लिए कितने दिन काफी होंगे तो अगर सही माई इनों में कहा जाए तो मनाली के लिए एक महीना भी कम है क्योंकि यहां पर बहुत ही ज़ादा हडिमबा टेंपल, सोलांग वैलियो और अटल टनल को कवर कर सकते हैं और बाकी दिन आप स्पेर रख सकते हैं यहां के ब्यूटिफुल और अनेक्स्प्रोड जगाओं को घूमने के लिए और अगर आप मनाली की अनेक्स्प्रोड जगाओं को लेके कन्फ्यूज्ड हैं तो हम पहले भी उस पे वीडियो बना चुके हैं और इस वीडियो को हम इस वीडियो के आई बटन पे अटाच कर देंगे तो आप उसे यहां पे क्लिक करके देख सकते हैं तो दोस्तों यही था खुबसूरत सफर हमारा जाना विलेज का और अगर आप भी मनाली का रोट्रिप प्लान कर रहे हैं तो आप इस विलेज को अपने विश लिस्ट में जरूर डालें क्यूंकि यह विलेज है ही इतना खुबसूरत और अगर आपको हमारे वीडियो अच् के कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें